Hate Story 2 hate story series की दूसरी फिल्म है। ये एक्चुअली एक रिवेंज ड्रामा है। इसमें Sonika Prasad, that is Surveen Chawla, एक खूबसूरत नौजवान लड़की है एंड पॉलिटिशियन मंदार म्हात्रे इन्हें ज़बरदस्ती अपनी मिस्ट्रेस बनाते हैं। ना सिर्फ मिस्ट्रेस बनाते हैं, लेकिन सोनिका प्रसाद को लेकर मंदार म्हात्रे इतने पॉजेसिव हैं कि सोनिका प्रसाद की हर सांस उनके पास मानो गिरवी पड़ी है। सोनिका प्रसाद किसी से बात नहीं कर सकती है, किसी से मिल नहीं सकती है, डर के रहती है, because after all Mandar Mhatre एक बहुत ही पावरफुल पॉलिटिशियन है। सोनिका फोटोग्राफी सीखने क्लासेस ज्वाइन करती है और वहां पर एक को student Akshay Bedi, that is Jay Bhanushali से प्यार हो जाता है उन्हें। प्यार तो हो जाता है, लेकिन धीरे धीरे सोनिका प्रसाद को यह बात समझ में आ जाती है कि अगर मंदार म्हात्रे को पता चल जाएगा कि अक्षय से वो प्यार करती है, अक्षय को मंदार म्हात्रे जिंदा नहीं छोड़ेंगे और इसलिए वो अक्षय से ब्रेकअप कर देती है। लेकिन अक्षय को जब पता चलता है कि ब्रेकअप का क्या कारण है, वो तो जिंदा दिल इंसान है, बहुत ही बोल्ड किस्म के इंसान है और इसलिए वो सोनिका से प्लीड करते हैं कि उन्हें छोड़ के नहीं जाए, उनका ब्रेकअप नहीं होना चाहिए, वो देख लेंगे क्या होता है जब मंदार म्हात्रे उनके सामने आएंगे। ऐसा ही होता है। मंदार को जब पता चलता है कि सोनिका, उनकी मिस्ट्रेस सोनिका अक्षय से प्यार कर रही है, तो मंदार और उनके आदमी मिलके अक्षय का खून कर देते हैं और सोनिका को भी जिंदा गाड़ देते हैं। जैसे तैसे सोनिका बच जाती है और जिस ग्रेव में सोनिका प्रसाद को जिंदा गाड़ा गया है, उस ग्रेव में से निकलने के बाद सोनिका सिर्फ एक ही मिशन से जीती है, उन्हें मंदार म्हात्रे और वो सारे उनके साथीदार जिनकी वजह से अक्षय का खून हुआ था, उनसे बदला लेना है। इसी धारणा के साथ वो जीने लगती है और बदला लेने का सोचती है, बदला लेने के राह पर चलती है। एक एक करके सबका खून करना है उन्हें, because that is the only way she can avenge the death और the murder of a boyfriend Akshay Bedi. Naturally Mandar Mhatre एक बहुत ही पावरफुल पॉलिटिशियन है और इसलिए उनको मिटाना इतना आसान नहीं है। तो क्या-क्या मुसीबतों का सामना करना पड़ता है सोनिका प्रसाद को? तो क्या अंत में सोनिका प्रसाद मंदार म्हात्रे को खत्म कर देती है या फिर मंदार सोनिका के लिए भारी पड़ते हैं? ये आपको पता चलता है फिल्म के खत्म होते होते। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं इस फिल्म की कहानी, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म की स्टोरी और स्क्रीन प्ले लिखे हैं माधुरी बैनर्जी ने एंड वैसे देखा जाए तो बहुत ही रूटीन सी स्टोरी है। इस किस्म की फिल्में आपने बहुत सारी देख ली है और इस फिल्म में एक भी सीन ऐसा नहीं है कि आपको लगे कुछ नया बोलने की कोशिश की जा रही है। कहने का मतलब है कि नॉवेल्टी के नाम पर इस फिल्म में कुछ भी नहीं है। बहुत ही रूटीन सी स्टोरी है एंड उससे भी ज़्यादा रूटीन स्क्रीन प्ले है। इनफैक्ट स्क्रीन प्ले बहुत ही कन्वीनियंट भी है बिकॉज जो भी चाहे राइटर वो हो जाता है। There is no logic, there is not much continuity and यहाँ तक कि जो भी किरदार से करवाना चाहते हैं वो हो जाता है। There is absolutely ना आगे देखना ना पीछे देखना, and therefore the audience gets the feeling that बहुत ही कन्वीनियंट किस्म से ये स्टोरी और स्क्रीन प्ले लिखे गए हैं। That is why the audience just doesn't get involved in the drama. जो भी स्क्रीन पर ड्रामा अनफोल्ड होता है ऑडियंस लेड बैक तरीके से देखती है, बिकॉज ऑडियंस ना सोनिका प्रसाद से सिंपथाइज करती है और ना ही अक्षय बेदी से। एंड जो पॉलिटिशियन मंदार म्हात्रे हैं उनका खौफ भी ऑडियंस को डरा नहीं पाता है, बिकॉज जैसा हमने पहले भी कहा, there is nothing to involve the audience और get the audience interested in what the proceedings are, in what the drama is. और इसलिए बहुत ही रूटीन सी स्क्रिप्ट लगती है। यहाँ तक कि जब अक्षय बेदी का खून हो जाता है, मर्डर हो जाता है, उसके बाद जब सोनिका के दिल में और दिमाग में अक्षय की तस्वीरें आती है और वो अक्षय से बातें करती है या एटलीस्ट उनसे कम्युनिकेट करती है, वो सारे सीन्स बहुत ही इरिटेटिंग लगते हैं, बहुत ही इरिटेट करते हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि अक्षय बेदी के प्रति ऑडियंस की सिंपैथी जागरूक ही नहीं होती है और इसलिए मरने के बाद जब वो सोनिका के जहन में आते हैं और स्क्रीन पर दिखते हैं तो ऑडियंस को एक तरह से गुस्सा भी आता है, because they are not interested in seeing Akshay Bedi come alive, although in Sonika Prasad's thoughts. कहने का मतलब है कि स्क्रीन प्ले में ऐसी कोई भी बात नहीं है जिसकी वजह से ऑडियंस को फिल्म देखने में मजा आए। माधुरी बैनर्जी के स्क्रीन प्ले के बारे में एक और बात, इस फिल्म में वैसे तो it has been promoted as a bold film, adult film with a lot of titillation, लेकिन टिटिलेशन बहुत ही कम है इस फिल्म में, जो कि हेट स्टोरी में बहुत ज़्यादा था। जो पहली फिल्म थी हेट स्टोरी, उसमें टिटिलेशन भी था, बोल्ड सीन्स भी थे एंड फाउल लैंग्वेज भी थी, जिसकी वजह से मासेस को बहुत मज़ा आया था। इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, और बात है तो भी बहुत ही लिमिटेड है। टिटिलेशन भी लिमिटेड है, बोल्ड सीन्स भी लिमिटेड है, सेक्स भी लिमिटेड है, और इस वजह से ऑडियंस को, खासकर मासेस को और फ्रंट बेंचर्स को उतना मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि ऑडियंस सिनेमा घर के अंदर जाएगी ये सोच के कि इसमें बहुत कुछ मसाला, जिसे हम मसाला कहते हैं मासेस के लैंग्वेज में, बहुत कुछ मसाला देखने को मिलेगा, लेकिन मसाला के नाम पर कुछ विशेष नहीं दिखाया गया है। So that's one more drawback और one more weak point of the screenplay. It doesn't deliver what it promises in the trailers. जहां तक डायलॉग्स का सवाल है, गिरीश धमीजा ने इस फिल्म के डायलॉग्स लिखे हैं एंड ज़्यादातर तो डायलॉग्स बचकाने हैं या फिर कॉमन प्लेस है, रूटीन है। बट हाँ, मंदार म्हात्रे जो कहावतों का इस्तेमाल करते हैं, ये कहकर कि मेरे बाबा ने ये कहा था, मेरे बाबा ने वो कहा था, वो सारी कहावतें इंटरेस्टिंग है। एटलीस्ट उन कहावतों में ऑडियंस के चेहरे पर या होठों पर एक मुस्कान तो आ ही जाती है। बाकी डायलॉग्स बहुत ही रूटीन, बहुत ही कॉमन प्लेस एंड कई जगह पर बचकाने भी हैं। स्क्रिप्ट के बाद अब एक नजर डालेंगे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर।
इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस के बारे में डिस्कस करने से पहले ये बता दें कि इस फिल्म में लगभग सारे एक्टर्स ने कोशिश की है कि वो ओवर एक्टिंग करें। Actually there seems to be a competition about who can over act more than whom. Surveen Chawla, वैसे तो उनका काम ठीक ठाक है, एवरेज सा है, लेकिन जिन सीन्स में उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होती है या उन्हें कुछ फिट्स की तरह आते हैं, उन सीन्स में उनकी heavy breathing actually gets on the audience's nerves, because इतने ज़्यादा सीन्स हैं जहां पर उन्हें सांस लेने में तकलीफ होते हुए दिखाई गई है कि ऑडियंस को बोरियत महसूस होती है, इरिटेशन भी महसूस होता है। Otherwise she is just about okay. Jay Bhanushali, frankly speaking he is not hero material. वो ना तो हीरो दिखते हैं और ना ही हीरो की तरह एक्टिंग करते हैं। उनका परफॉर्मेंस बहुत बहुत ज़्यादा ऑर्डिनरी है। सिद्धार्थ खेर, जो कि इन्वेस्टिगेटिंग पुलिस ऑफिसर वर्गीस की भूमिका निभा रहे हैं, उनका परफॉर्मेंस भी बहुत ही ऑर्डिनरी है। He doesn't really make much of a difference. Sushant Singh वैसे तो बहुत ही अच्छे एक्टर हैं, इस फिल्म में भी उन्होंने काम बढ़िया किया है, लेकिन क्योंकि उनके पास करने के लिए कुछ भी नया नहीं है एंड इतने ज़्यादा वो चीखते हैं, चिल्लाते हैं, तो आपको उनकी बढ़िया एक्टिंग भी बहुत ही ऑर्डिनरी नज़र आती है। उनकी वाइफ की भूमिका में नेहा कौल बढ़िया है, अच्छा काम किया है एंड बहुत ही ठहराव है उनके काम में। राजेश खेरा का स्पेशल अपीयरेंस सा रोल है and he makes his presence felt in that small role. Sunny Leone pink lips वाले गाने में ही नजर आती है। Her song is slightly exciting but not really very exciting. Masses को भी उस गाने में उतना मजा नहीं आएगा जितना कि आना चाहिए था। शशांक महादेव शेंडे, पवित्र सरकार और मेजर विक्रमजीत, इन तीनों ने ठीक-ठाक सपोर्ट लैंड किया है। बाकी सपोर्टिंग कास्ट में बहुत सारे एक्टर्स हैं, छोटे-छोटे रोल्स हैं उनके और उन्होंने भी अपना-अपना काम ठीक अंदाज में किया है। और एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस के बाद अब बारी है डायरेक्शन और दूसरे टेक्निकल एस्पेक्ट्स की। इस फिल्म के निर्देशक है Vishal Pandya और उनके निर्देशन के बारे में यह कहा जा सकता है कि it really doesn't stand out. एक तो स्क्रिप्ट बहुत ही कमजोर है, बहुत ही रूटीन सी है, प्लस Vishal Pandya का जो नरेटिव स्टाइल है इस प्रकार का है कि ऑडियंस को वो इन्वॉल्व नहीं कर पाते हैं इन द प्रोसीडिंग्स। कहने का मतलब है that his narrative style is very routine and he has not been able to rise above the script, जिसकी वजह से डायरेक्शन बहुत ही ऑर्डिनरी ऑडियंस को लगेगा। संगीत अलग-अलग म्यूजिक डायरेक्टर्स का है। मिथुन, मीत ब्रदर्स अनजान औरको और राशिद खान ने इस फिल्म के गानों को कंपोज किया है एंड गाने वैसे तो ठीक है, लेकिन there is not a single hit song. हाँ, जो रीमिक्स्ड वर्जन है आज फिर तुम पे प्यार आया है, that's a nice song, but वो तो रीमिक्स सॉन्ग है। उसके अलावा जो ओरिजिनल सॉन्ग्स हैं इस फिल्म में वो बढ़िया है, लेकिन not a single song stands out.
कभी आईने पे लिखा तुझे, कभी आंसुओं से मिटा दिया, कभी खत समझ के पढ़ा तुझे, कभी डायरी में छुपा दिया।
लिरिक्स भी अलग-अलग सॉन्ग राइटर्स ने लिखे हैं। मिथुन, औरको, तनवीर गाजी, अजीज कैजी और कुमार, इन पांचों ने गाने लिखे हैं फिल्म के। And the songs, the lyrics of the songs are reasonably good. गानों के पिक्चराइजेशंस किए हैं राजू खान, स्वरूप और उमा गैटी ने। And the picturizations of the songs don't deserve a special mention because वो ऑर्डिनरी है, रूटीन है। सिनेमेटोग्राफी है केदार गायकवाड़ की and that's quite reasonable, nothing to shout about. Sets है जयंत देशमुख के and they are also just about okay. Action scenes है अब्बास अली मोगल के और एक्शन और स्टंट सीन्स इस फिल्म में फंक्शनल ज्यादा नजर आते हैं बजाय के ऐसे कि ऑडियंस की आंखें खुली की खुली रह जाए। फिल्म में बैकग्राउंड स्कोर सनी बावरा और इंदर बावरा का है and the background music could have made a difference specially in the second half जब सोनिका प्रसाद बदले की भावना से बाहर निकलती है, but the background music is quite routine, quite ordinary, quite commonplace, जिस वजह से वो सीन्स में भी मजा लिमिटेड ही आता है। कुलदीप मेहान की editing leaves something to be desired. तो all in all Hate Story 2 बहुत ही रूटीन, बहुत ही ऑर्डिनरी फिल्म है। हाँ, क्योंकि इस फिल्म के प्रोमोज ने, ट्रेलर्स ने टिटिलेशन प्रॉमिस किया था, इसलिए इस फिल्म को ओपनिंग आज ठीक-ठाक मिली है और इसलिए ये फिल्म औसत बिजनेस करेगी।